तो हलो फ्रेंट्स जेवाला जी कैसे आप सब आप आप सब अच्छी होंगे काश में लगे दूने हम आपका स्वागत है तो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी टेस्टी और हल्दी उड़त की ढाल के आठे का हल्वा तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम तो हमने फ्रेंट्स आदिकटोरी चीनी ली है आदिकटोरी हमने घी लिया है छेस से साथ हमने बादाम ली है और उड़त की डाल का आठा है फ्रेंट्स हमने बहुत से ही इसे लिया है तो आदिकटोरी हमने आठा लिया है उड़त की डाल का तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम और दूसरी तरफ हमने दूद को गरम करने के लिए रख दिया है तो फैस थंडी में स्पेशल ही बनाते हैं उड़त डाल का हल्वा तो चलिए अभी हम आदिकटोरी इसमें गी एड़ करेंगे टेस्टी तो बहुत है और हल्डी भी है सेथ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है गी मेल्ड हो चुका है तो अभी हम आटा एड़ कर देंगे बहुत ही सिंपल है जैसे हम सुजी का हल्वा बनाते हैं वैसे ही है लेकिन खाने में तो बहुत ही टेस्टी है अभी तो हमने आटा ही एड़ किया है और क्या खुश्पू आ रही है फ्रेंट्स सच में ट्राइ कीजिएगा हो सके तो आप ये हल्वे में पानी की जगा पे दूद एड़ कीजिए फ्रेंट्स क्योंकि हम ये हल्वा आधी कटोरी से बना रहा है है तो हम इसमें ढाई कटोरी दूद लेंगे सेमी नाप रखा है हमने फ्रेंट्स जो भी आपके पास कटोरी हो उसका नाप रख सकते हो इस स्टेज पे हम बादाम भी एड़ कर देंगे तो अच्छे से बादाम भी भून जाएगी आप देख सकते हो अच्छे से बून गया है यह देखिए बूनना जरूरी है जैसे आप नॉर्मल हलवा बनाते हो वैसे ही बूनना है सेम प्रोसेस ही है तो चलिए अभी हम इसमें दूद एड़ करेंगे दूद को हमने गरम कर लिया है थोड़ा थोड़ा हमको एड़ करना है एक साथ में एड़ नहीं करना है आप देख सब्सक्राइब आधी कटोरी मैंने आड़ा लिया था और हम टीम कटोरी दूद करना है आटा लिया था और तीन से चार कटोरी भर के हलवा बना है आप देख सकते हो वैसे आप सूजी का हलवा और आटे का हलवा आधी कटोरी बनाओगे तो इतना ज्यादा नहीं होगा लेकिन यह आटे से ज्यादा ही होता है और सेहत के लिए यह आटा बहुत ही अच्छा रहता है आप यह हलवा गुड़ से भी बना सकते हो तो साथ से दस मिनिट में यह हलवा तयार हो गया बनके अभी टाइम है लेकिन हम बता रहें आपको प्रेंट्स हमने इलाजी पाउडर भी एड़ कर दिया है आधी जमच अभी हम चीनी एड़ कर देंगे आधी कटोरी हमने चीनी लिए है कि अभी हम साथ कर दो दीजाए कि यह है हलवा उड़ट की डाल का हलवा इस ठंडी में आप ज़रूर से ट्राइ किजिएगा तीन सी चार मिट हम रखेंगे हलवा बनके तयार है फ्रेंड्स टेस्टी टेस्टी हलवा ते चली अभी हम सब करते हैं बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है तो जलिए फ्रेंड्स फटाफट से हम सब करते हैं बहुत ये टेस्टी टेस्टी हलवा बना है फ्रेंड्स एक बार ये श्टाइब से ज़रूर से ट्राइ किजिएगा सच में बता रहे हैं आप ट्राइ किजिएगा बनाईगा तभी आपको मालूम पड़ेगा के एक्च्छल में कैसा बना है ये अलवा बहुत ही टेस्टी लगता है सच में जितने तारिफ करो इतनी कम है जितने तारिफ करो ये हलवे की इतनी कम है तो फ्रेंस बादाम की कतरन से हम घानिश करेंगे तो तयार है फ्रेंस उलद की दाल के आटे का हलवा हल्दी और टेस्टी टेस्टी बहुत ही टेस्टी ट्राइ किजिएगा अगर आप ट्राइ करोगे तब ये आपको बता ज़ड़ेगा तो फ्रेंस अगर आपको आज की रसी पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट कीजिएगा आपका एक कमेट मुझे मोटिवेट करता है और भी हम अच्छी अच्छी तेस्टी तेस्टी और सेंपल रसीपी लेके आएंगे आपके लिए फ्रेंड्स मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स कर दो के लिए साफे करने कि लिए मोटिवेत控 sixteenbook मेरा वीडियो